सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विवेक और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं covid -19 के बारे में, corona virus. अब गाइस इनके क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, ये सबसे बड़ा कन्फ्यूजन है। इसमें सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्या है, ये है कि गाइस आपको अगर ये बीमारी है तो आपके अंदर कौन-कौन से सिम्टम्स दिखेंगे और ये सिम्टम्स common cold के सिम्टम्स से कैसे अलग हैं, ये किसी भी जगह बताई नहीं जा रही है। तो ये सारी चीज़ें मैं आज की वीडियो में आपके लिए क्लियर कर दूंगा। लास्ट में आपको ऐसे कुछ टिप्स भी बताऊंगा कि अगर आपको ये बीमारी हो गई है तो आपको अभी क्या करना चाहिए और किन-किन जगहों का आपको हेल्प लेना चाहिए। अगर इंडिया में बात करें तो गाइस सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है अंधविश्वास, सुपरस्टिशियस इश्यूज, जिसकी वजह से गाइस इंडिया में काफ़ी लोग काफ़ी कुछ अलग-अलग करते हैं, जिस कारण से ये बीमारी काफ़ी दूर तक फैल सकती है। तो ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हमें अभी करनी चाहिए ये भी हम लोग आज बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। So the most common symptoms जो हमें दिख सकता है ये बीमारी के पहले वो है कि आपको हो सकता है कि common cold जैसे कुछ सिम्टम्स दिखे, जैसे कि आपका हो गया फीवर आपको दिख सकता है। हमारा जो, अ, बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो 36 टू 37 डिग्री सेल्सियस होता है, पर गाइस अगर 38 या फिर उसके ऊपर अगर आपका टेम्परेचर दिख रहा है तो कुछ-कुछ चांसेस आपके भी बनते हैं। सेकंड जो मोस्ट कॉमन सिम्टम अभी तक देखा गया है वो है गाइस टायर्डनेस। आपकी बॉडी काफ़ी टायर्ड फील करेगी और किसी भी काम करने का आपको दिल नहीं करेगा। इसका कारण ये है कि ये लंग्स को इफेक्ट करती है, तो इस कारण से अगर आप सांस नहीं ले पा रहे हो ज़्यादा तो बॉडी तो टायर्ड फील करना काफ़ी लाजमी है। जो थर्ड कॉमन सिम्टम अभी तक देखा गया है वो है कि आपको ड्राई कफ हो रहा है, सूखी खांसी। तो गाइस अगर आपको सूखी खांसी हो रही है तो भी आपको सोचने की ज़रूरत है। इसके बाद गाइस जो हमारा मोस्ट कॉमन सिम्टम आ रहा है वो है सोर थ्रोट। अब गाइस आपको ये जगह पर आपको कुछ अजीब सा लगेगा, आपको हमेशा पानी प्यास लगने लगेगी, तो शायद आपको भी ये बीमारी हो सकती है। अब गाइस ये 5% पीपल में देखा गया है वो है रनी नोज। अब गाइस जो रनी नोज होती है तो इस कारण से आपको काफ़ी खांसी होती है, तो और बहुत सारे आदमियों को डस्ट एलर्जी होती है जैसे कि मुझे है, तो ये सारी चीज़ें इसके कारण होती है। तो ऐसी जगहों पर सिर्फ 5% लोगों में देखा गया है ये प्रॉब्लम जिनको ये बीमारी हुई है, पर मैक्सिमम ऑफ द केसेस में रनी नोज नहीं होते covid -19 होने के सिम्टम्स में। अब गाइस जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ वो काफ़ी कॉमन है, वो है कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। आपको जब सांस लेते हैं, आप पहले तो नॉर्मली सांस ले पाते थे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं थी, पर अभी आपको सांस लेने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। इसका कारण हो सकता है कि शायद आपको covid -19 हिट कर चुकी हो। इसके बाद जो आपको मोस्ट कॉमन सिम्टम दिख सकता है वो है नेसल कंजेशन।
इसके बाद भी एक कॉमन चीज़ें हैं जैसे कि एचेस एंड पेन, कभी बॉडी कहूँ कहूँ जगह पर पेन कर रही हो। And the last most common symptom is diarrhoea. Guys, अगर आपको लूज मोशन हो रहा है और ऐसे ही कुछ सिम्टम्स आपको दिख रहे हैं तो ये मोस्ट कॉमनली है कि शायद आपको covid -19 हो गया हो। अब गाइस, जितने भी सिम्टम्स मैंने बताए, ऐसे बहुत सारे ऐसे केसेस भी देखे गए हैं जिनमें ये सिम्टम्स नहीं दिखे हों आज तक, फिर भी उन्हें ये covid -19 हो गया है। इन सारी चीज़ों के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने 14 डेज़ की क्वारंटाइन पीरियड लेनी है। अब 14 डेज़ के लिए क्यों गाइस, ये जो मैक्सिमम ऑफ द केसेस में देखा गया है वो है 14 डेज़ तक कोई भी बीमारी, ये बीमारी उठ के आती है और पता चलता है कि आपको covid -19 हुआ है। अब मैं आपको जो चीज़ बताऊंगा वो काफ़ी अलग हो सकता है। गाइस, 80% ऑफ द पीपल अगर ये बीमारी से इफेक्ट होते हैं तो ऑटोमेटिकली वो रिकवर कर सकते हैं। इसका कारण ये है कि उनका जो इम्यूनिटी पावर है वो काफ़ी ज़्यादा है। बट गाइस, अगर आप छः लोगों को कंपेयर करें, अगर covid -19 हुआ है तो उनमें से हो सकता है उन छः लोगों में से किसी एक आदमी को काफ़ी सीवियरली वो इल हो। इसका कारण बहुत चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि वो स्मोकिंग करता हो, उसकी कोई ब्रेथ की प्रॉब्लम हो, तो ये सारी चीज़ें उनको अफेक्ट कर सकती है। अब मैं आपको जो चीज़ बताऊंगा वो आपके फैमिली मेम्बर्स के लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो सकता है, जैसे कि ओल्डर पीपल के लिए, क्योंकि गाइस ये जो बीमारी है, ये जो मैक्सिमम ऑफ द केसेस में जिसे ये ज़्यादा सीवियरली इल हो रहे हैं या फिर उनका डेथ हो रहा है, वो है कि वो ओल्डर पीपल हैं, मतलब वो फिफ्टीज़ से ऊपर हैं या सिक्सटीज़ से ऊपर हैं या थर्टी फोर्टी से ऊपर हैं। ये कोई ज़्यादा नहीं, हमारे माता पिता भी थर्टी फोर्टी से ऊपर ही हैं। अगर आपके जो ओल्डर पीपल्स हैं घर में, क्या उनको ये बीमारी है, देन उन्हें ज़्यादा सावधान होने की ज़रूरत है। ये सारी बीमारी आप लेस डाउन कर सकते हैं, जैसे कि आपको अगर हार्ट डिजीज़ हुआ है, हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ और भी कुछ कॉमन चीज़ें जो बेसिकली आपकी इंटरनल सिस्टम ज़्यादा वीक हो, तो इस जगह पर हो सकता है कि आपको ये ज़्यादा सीवियरली इल कर दे। जब सबसे कॉमन क्वेश्चन ये आता है कि हमें अगर common cold हुआ है, कोई flu है या फिर हमें covid -19 है, तो हमें कैसे पता चलेगा? गाइस, flu जब हमें होता है या फिर common cold हमें होता है तो हमें हेडेक होता है, हमें मसल पेन होता है। अगर आप जिम जा रहे हैं तो आपको तो मसल पेन होना काफ़ी लाजमी है, पर अभी तो जिम भी क्लोज्ड है तो आप देख सकते हैं। तो अगर आपको हेडेक हो रहा है, अगर आपको मसल पेन हो रही है, तो आपको हो सकता है common cold हो। अदरवाइज़ आपको covid -19 के बारे में भी सोचना चाहिए। अब covid -19 में ये भी देखा गया है कि covid -19 maximum of the cases को ओल्डर पीपल्स को हिट कर रही है। तो गाइज, अगर आप एक चिल्ड्रन है, एक अडल्ट है, एक प्रेग्नेंट वुमेन है, तो आपको उतना डरने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी गाइज, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने सभी को सावधान रहने की नोटिस दी है। इसका कारण ये है गाइस कि अगर आप भी सीवियरली इल होते हैं या फिर आप ज़रा भी अगर इस बीमारी से हिट होते हैं, पर गाइस आपके जो रीसेंट हॉस्पिटल्स हैं उनमें बेड्स नहीं बचेंगे ज़्यादा, जिन कारण से आप अपना ट्रीटमेंट नहीं करवा पाएंगे, आ, आपको भी अपने लाइफ से हाथ धोना पड़ेगा। तो इस जगहों पर ज़्यादा सावधान होने की आपकी ज़रूरत है। अब गाइस सबसे बड़ा सवाल हमारे पास ये है कि I think I have some symptoms of COVID nineteen, then what should I do now. सबसे पहली चीज़ मैं जो आपको रिकमेंड करूंगा वो है कि अगर आपके भाई कोई फैमिली डॉक्टर हैं तो उन्हें आप ज़रूर फ़ोन करें, उन्हें अपना सिम्टम्स बताएं और उनसे कंसल्ट करें कि क्या हमें अभी करना चाहिए। तो ये काफ़ी एक सेफ मेजरमेंट होगा आपके लिए। अब जो सेकंड चीज़ है गाइस वो है कि आपको सेंट्रल हेल्पलाइन नंबर पे फ़ोन लगाना चाहिए और भी स्टेट में हेल्पलाइन नंबर्स ऑन हो चुके हैं तो आप उनमें फ़ोन लगाइए। अब ये सारी चीज़ें आपके साइड में स्क्रीन में दिख रही है, अदरवाइज़ आप जो है डिस्क्रिप्शन में एक पीडीएफ का लिंक देखेंगे जहां पर आप सारे नंबर्स को डाउनलोड कर पाएंगे। और अगर आपको ऐसी कोई भी चीज़ की सिम्टम दिख रही है तो आप उन्हें ज़रूर पहले फ़ोन लगाएं, उनसे कंसल्ट करें और उनके बाद क्या करना चाहिए आपको वो बता देंगे। अगर आप कंसल्ट कर लेते हैं और उसके बाद आपको पता चलता है कि आपको शायद हो सकता है, तब आपको क्या करना चाहिए, आपको तभी निजी कोई हॉस्पिटल, जो आसपास कोई हॉस्पिटल हो, उनमें पहले सबसे पहले फ़ोन लगाएं, उनमें अपॉइंटमेंट के लिए फ़ोन करें। अपॉइंटमेंट जैसे ही आपको मिलता है तो वो आपके लिए अरेंजमेंट कर देंगे और आसपास जगहें काफ़ी खाली कर देंगे, या फिर हो सकता है कि आपके लिए एक एम्बुलेंस को भेजें। गाइस बी सेफ। अगर आप यहाँ पर काफ़ी गलत चीज़ें दिखाते हैं, आप काफ़ी गलत स्टेप्स लेते हैं, आप ये बीमारी को सोचते हैं फैलाने की कोशिश करेंगे, तो ये आपके लिए भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। हो सकता है कि शायद आप रिकवर कर जाएं, पर इस जगह पर अगर आप काफ़ी लोगों को ये बीमारी देते हैं तो हो सकता है हॉस्पिटल में आपके लिए कोई भी जगह ना बचे। इस कारण से आप सीवियरली हिट कर सकते हैं और हो सकता है कोई और आपकी जगह ठीक हो जाए। आप डॉक्टर्स आपसे कौन-कौन सी चीज़ें पूछ सकते हैं वो काफ़ी अच्छे से आप नोट डाउन कीजिए। आपके कोई ट्रैवल हिस्ट्री या फिर आपने 14 डेज़ के अंदर किसी भी एक ऐसे पेशेंट से बात की हो जिसे अभी पता चला है कि उसे भी covid -19 है, तो इन सारी जगहों पर आपको भी सेल्फ क्वारंटाइन करना चाहिए, अपने आप को सेल्फ आइसोलेट करना चाहिए। अगर आप इस जगह पर काफ़ी गलत स्टेप्स दिखाते हैं, अपने फैमिली मेम्बर्स को इंक्लूड करने की कोशिश करते हैं, उनसे जाकर मिलते हैं, तो गाइस सिर्फ आप अपने आप को नहीं अपने फैमिली मेम्बर्स को काफ़ी रिस्क में डाल रहे हैं। तो इस जगह गाइस जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है कि आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी अपने ऊपर और सबसे ज़्यादा आपको टेंशन कम करना पड़ेगा। तो इस कारण से क्या होगा कि आपकी immunity power up to the level रहेगी और इस कारण से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप स्मोकिंग करते हैं और आप ऐसी कोई भी चीज़ करते हैं जिसकी आपकी लंग्स को इफेक्ट हो, तो गाइस आपको ये सारी चीज़ें अब कुछ दिनों के लिए बंद कर देनी चाहिए। अगर आप इसे बंद नहीं करते हो तो आपको अगर इन फ्यूचर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप इससे फाइट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको समझने की ज़रूरत है कि ये जो मैक्सिमम है हमारे लंग्स को इफेक्ट करती है। तो अगर हमारे लंग्स को ज़्यादा हेल्दी रखें, हमारा इम्यूनिटी पावर काफ़ी हाई हो, तो हम इनसे फाइट कर सकते हैं। तब तक गाइज अगर आप 14 डेज़ के लिए सेल्फ क्वारंटाइन करते हैं तो आप अपने सारे सिम्टम्स को देख पाएंगे। हम लोग तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गाइज अगर आप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो आप एक लाइक बटन प्रेस कीजिए, चाहे तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं और कमेंट डाउन कर सकते हैं आपकी कोई भी क्वेश्चन हो। तब तक हम लोग मिलते हैं next video. Be safe, be healthy.